यहाँ आपको congress का राहुल गांधी कहा जाता है, वो इस संदर्भ में कि आप कभी-कभी दिखाई देते हैं। आप सुमित हृदय को चुनाव लड़ाएंगे?
जिसको आला कमान कहेगा वो आपको भी कहेगा तो हम आपको भी चुनाव लड़ा देंगे।
अगर आपका नाम तय होता तो ये सब मिलकर के आपको चुनाव लड़ाएंगे?
अभी तो ये सवाल ही नहीं उठा कि मेरा नाम तय हुआ या नहीं तय हुआ। जब ये तय होगा ये तब का तब देखा जाएगा।
आप सवाल से बच क्यों रहे हैं इतना?
मैं सवाल से नहीं बच रहा हूँ, मैं तो आपको स्पष्ट सवाल दे रहा हूँ और जवाब दे रहा हूँ।
ये भी कयास लगाए जा रहे थे कि deepak balutia जी आम आदमी में जा सकते हैं और मुख्यमंत्री का चेहरा बन सकते हैं। समित टिक्कू को यहाँ से अगर विधानसभा का टिकट मिलता है और आपको हल्द्वानी से मिलता है तो आप मुकाबले में जाएंगे? दो नाम और सामने आ रहे हैं, ललित जोशी और मुस्लिम क्षेत्र से अब्दुल मतीन सिद्दीकी।
और हम लोग पहले आते थे और झाड़ू लगाते थे, उसके बाद दरी बिछाते थे, फिर बैठक होती थी।
हाई कमान में जाना इस बार सर, जवाब दीजिए। नमस्कार, मैं आसिम जॉर्डन, आप देख रहे हैं JJN News. जैसा कि आपको मालूम है, अगले साल विधानसभा चुनाव होने हैं और ऐसे में सियासी हलचल उत्तराखंड के अंदर तेज़ हो गई है। चाहे वो neta pratipaksh के लिए हो, चाहे वो pradesh adhyaksh के लिए हो, चाहे वो आगे आने वाले दिनों में टिकट के बंटवारे के लिए हो, लगातार नेता अपनी बिसात बिछाना शुरू कर चुके हैं, delhi से लेकर देहरादून तक। तो देहरादून से भी लगातार जो नेता हैं यहाँ के, उन्होंने अपने कार्यकर्ताओं को साधना शुरू कर दिया है। हल्द्वानी में भी ऐसे कुछ संभावित नाम हैं जिनकी दावेदारी मजबूत मानी जा रही है। ऐसी ही आज हम एक शख्स से रूबरू कराना चाहते हैं आपको, जो किसी तारुफ के मोहताज तो नहीं है, फिर भी हम उन्हें बता दें कि वो congress के पिछले 30-35 साल से सेवा कर रहे हैं congress के लिए, और साथ ही इस वक्त वो मौजूदा वक्त में congress के प्रदेश प्रवक्ता भी हैं। तो उनका नाम है deepak balutia जी। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
बहुत बहुत धन्यवाद, बहुत बहुत धन्यवाद।
आ, सर, पिछले एक साल से आपकी सक्रियता काफ़ी अधिक देखी जा रही है, लोकल स्तर पर हो या प्रदेश स्तर पर हो, चाहे वो सरकार को घेरने की बात हो, और लॉकडाउन में भी आपने काफ़ी मदद की है लोगों की। तो इसकी खास वजह क्या है कि हल्द्वानी से दावेदारी कर रहे हैं आप इस साल?
देखिए, चौंतीस साल से congress के अंदर जो है, जो भी दिशा निर्देश हमें प्राप्त हुए, हमने उसका अनुसरण किया, उसको माना। हमारे congress के नेता श्री राहुल गांधी जी ने आह्वान किया था कि कोरोना काल में कई लोगों के पास आर्थिक संकट हो चुका है, उन लोगों की कांग्रेसियों ने मदद करनी चाहिए। तो उसी के तहत जो भी राशन वितरण हमने किया, तीन हज़ार से अधिक लोगों को हमने सहायता पहुंचाई।
आपने राहुल गांधी की बात की तो यहाँ आपको congress का राहुल गांधी कहा जाता है, वो इस संदर्भ में कि आप कभी-कभी दिखाई देते हैं, क्योंकि आप सड़कों पर नहीं दिखते, अक्सर मीडिया में दिखाई देते हैं, इस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, ख़ास तौर से प्रवक्ता का काम होता है कि मीडिया पर ही अपनी बातों को, congress की विचारधारा को या congress की बातों को रखे। अगर आपने गौर किया होगा, अभी नहीं पहले से भी हमने, चाहे वो जो एक रोड में गड्ढा बना हुआ था उससे लोगों को काफ़ी चोटें भी पहुंची थी, उस मुद्दे को लेके हम रोड पे भी उतरे। दूसरी बात, यदि आप करते हैं कि इन्होंने जो प्लाज्मा के लिए 9000 और 12000 रुपये जो लोगों से कोरोना काल में वसूले, उसके लिए भी हमने रोड पे उतर के उसकी प्रतियों को जलाया, फाड़ा और बार बार मांग की। उसके अलावा भी कोरोना काल पे, क्योंकि सरकारों का पाबंदी थी कि लॉकडाउन के तहत रोडों पे उतरना भी मना था, बावजूद इसके जो भी सरकार की नाकामियां थी, हमने जनता के बीच में जाके और जनता की आवाज़ बनने की काम किया।
वही मेरा कहना है ना कि मौके मौके पर दिखाई दिए हैं आप सड़कों पर राहुल गांधी के तरह, जैसे मौके मौके पर वो आते हैं, ट्वीट कर जाते हैं।
देखिए, मैं ये आपका मानना है, लेकिन मुझे पता है कि अब जैसे दमुआ डूंगा का मुद्दा है, ये विषय ऐसा है कि इनका मालिकाना हक छीनने का भाजपा सरकार ने काम किया।
तो लेकिन चार साल तक आपकी अधिसूचना जो जारी हुई थी सरकार के पास पड़ी रही, आपने कभी मांग नहीं की कि इसको जो है लागू किया जाए, इनको मालिकाना हक दिया जाए? क्योंकि ऐसे में जो सरकारी योजनाएं होती हैं और जो बैंक से लोन वगैरह मिलते हैं वो भी उन लोगों को नहीं मिल पा रहे थे।
देखिए, जब सरकार ने, भाजपा की सरकार ने congress द्वारा अधिसूचना को रद्द किया तो उसके बाद हमारी भूमिका शुरू हो जाती कि भाई क्यों रद्द किया, क्या वो कारण थे, वो जनता के सामने लाए। और
चार साल से जब नहीं मिल रहा था उनको ये सब सूच, जब सब सुविधाओं से वो वंचित थे, तब भी तो आप मांग कर सकते थे कि उन चीज़ों को लागू किया जाए, क्योंकि ऐसा भी कहा गया कि पिछले चार साल congress ने मित्र विपक्ष की भूमिका निभाई है।
देखिए, congress ने मित्र विपक्ष की भूमिका निभाई है या पक्ष की भूमिका निभाई है, क्यों मैं मुझे याद है कि लगातार चार सालों से जितने भी मुद्दे आते रहे हम उसको उठाते रहे और हम जो भी नाकामियां सरकार की रहीं, चाहे वो दृष्टिपत्र 2017 में किए हुए वादे हों, चाहे वो रिंग रोड हो, चाहे वो आईएसबीटी का जो मुद्दा है जो आज congress की सरकार ने उस पर ढाई करोड़ रुपए खर्च भी कर दिए थे, वो आज कब्र में जा चुका है वो मुद्दा।
आप संगठन के, पार्टी के बड़े लीडर में आते हैं, तो आपके हिसाब से कौन neta pratipaksh होना चाहिए इस वक्त?
जिसे हाईकमान तय करेगा वो neta pratipaksh होगा।
हाईकमान तो अभी तक तय नहीं कर पा रहा, क्योंकि हाईकमान का कहना है, सूत्रों का और तमाम राजनीतिक पंडितों का यह मानना है कि जाति समीकरण नहीं आपका अभी सद पा रहा है।
देखिए, neta pratipaksh कौन बनेगा, सारे ही विधायकों ने, विधानसभा सदस्यों ने congress के एक प्रस्ताव पारित करके हाईकमान को इसके लिए अधिकृत कर दिया है और संभवतः आज नहीं तो कल आपके सामने नेता अच्छे एक अच्छा चेहरा सामने neta pratipaksh का होगा।
लगातार कयास लगाए जा रहे हैं कि pradesh adhyaksh भी बदला जा सकता है उत्तराखंड का।
मैंने भी आप ही से सुना कि pradesh adhyaksh भी बदला जा रहा है congress का, मुझे तो जानकारी अभी इसके बारे में तो है नहीं। neta pratipaksh के बारे में ज़रूर जानकारी है कि प्रस्ताव जो है आला कमान को दे दिया गया है, उस पर जो है जो फैसला लेंगे आज या कल पे लेंगे, यही जानकारी मेरे पास है।
ठीक है, आपको हमारे माध्यम से काफ़ी जानकारियाँ मिलेंगी। आपको इस बात की तो जानकारी होगी कि उत्तराखंड की congress में अभी भी गुटबाजी लगातार देखने को मिल रही है।
देखिए, congress एक लोकतांत्रिक संगठन है और लोकतंत्र में अपनी भावनाओं को रखने का अधिकार सभी को है, उसको आप गुट नहीं कह सकते। हमारे यहाँ मतभेद हो सकता है लेकिन मनभेद नहीं हो सकता।
ये तो एक नेताओं के, ये नेताओं की टैगलाइन बन चुकी है कि मतभेद है मनभेद नहीं है, जबकि आपको भी किसी न किसी गुट का ही नेता माना जाता है।
मैं तो स्वर्गीय नारायण दत्त तिवारी जी, जिन्होंने उत्तराखंड को एक विकास की दिशा दी और पलायन रोकने के लिए सिडकुल से लेके और आज भी जो रेवेन्यू है जिससे कर्मचारियों को तनख्वाह मिल रही है, वो उनकी नींव रखी उत्तराखंड में। तो उनके हम चाहते हैं कि आदर्शों में चलें, उनके जो भी उन्होंने एक जो विकास की गंगा जो बहाई है उसको आगे लेके चलें। और हमारा एक ही गुट है, congress गुट।
ये आपने बहुत अच्छी बात बताई कि नारायण दत्त तिवारी संबंध में, क्योंकि वो विकास पुरुष थे और आपके उनके परिवार से घनिष्ठ संबंध थे, आपका पारिवारिक मामला कहा जाता था उनसे। लेकिन क्या ऐसे में लोगों का भी ऐसा मानना है कि आपने उनके नाम का या तो लाभ नहीं लिया या आपको इस काबिल नहीं समझा गया कि आपको अभी तक हल्द्वानी की विधानसभा सीट से दावेदारी पेश की जा सके, क्योंकि विकास पुरुष के साथ आपका काफ़ी वक्त बीता है।
देखिए, तिवारी जी मेरे ही नहीं पूरे प्रदेश के सबके प्रिय रहे और आज भी लोग उनको बहुत याद करते हैं, उनके किए गए कार्यों को बहुत याद करते हैं, चाहे वो विकास की बात हो चाहे व्यक्तिगत व्यवहार की बात हो। कभी भी उन्होंने दलगत राजनीति को बढ़ावा नहीं दिया, कभी भी जातिगत राजनीति को बढ़ावा नहीं दिया। और रही मैं उनके यदि परिवार की बात है, मुझे सौभाग्य है कि मैं उनके परिवार का एक सदस्य रहा हूं और उनसे मुझे बहुत कुछ सीखने को मिला। तिवारी जी कभी भी ये नहीं कहते थे कि कि सीधे लाभ दे दिया जाए। उनका ये कहना था कि अगर आपके अंदर काबिलियत है तो अपने को आप खुद स्थापित करो। तो
तो आप स्थापित नहीं कर पाए खुद को?
अब देखिए, समय आता है, हर चीज़ का एक समय होता है, क्योंकि समय से पहले कोई चीज़ मिल जाए वो भी गलत होती है।
हल्द्वानी की जनता आपको एक विधायक के रूप में या एक मेयर के रूप में भी देखना चाहती थी, लेकिन आपने खुद से पहल नहीं की कभी इसकी कि मुझे टिकट मिले, या आपने कभी इस दौड़ में नहीं रहे?
देखिए, जनता का आभार हल्द्वानी की, उनके प्रेम और स्नेह का मैं सदा आभारी हूँ, क्योंकि समय समय पर हर जहाँ पर मुझे ज़रूरत पड़ी तो उन्होंने मुझे हमेशा ही सहयोग दिया है। और जो भी आदेश मुझे मिलेगा पार्टी से, वो उस आदेश को माना जाएगा। मेरी व्यक्तिगत इच्छाओं से, मेरी महत्वाकांक्षाओं से ऊपर है मेरे लिए मेरी congress पार्टी।
हल्द्वानी में neta pratipaksh इंदिरा हृदयेश जी के देहांत के बाद हल्द्वानी की सीट खाली हो चुकी है। अब ऐसे में हल्द्वानी क्या congress के प्रत्याशी कौन होगा आपकी नज़र में?
देखिए, हमारे हल्द्वानी में बहुत ही अच्छे कार्यकर्ता हैं जिन्होंने बहुत समय से सेवाएं congress को दी हैं। एक नहीं दो नहीं, मैं नाम नहीं लेना चाहूँगा, सभी काबिल हैं और, और पूरी काबिलियत वो रखते हैं, पूरा नेतृत्व क्षमता रखते हैं।
ऐसा कहा जाता है आपका neta pratipaksh श्रीमती इंदिरा हृदयेश जी के साथ छत्तीस का आंकड़ा था और आप उनके कार्यक्रमों में भी दिखाई नहीं देते थे अक्सर कार्यक्रमों में। अब उनके बेटे को अगर टिकट मिलता है तो क्या आप उन्हें चुनाव लड़ाएंगे?
मुझे जानकारी नहीं, वो तो मेरी आदर्श थी और मैंने उनसे बहुत कुछ सीखा, काम करने का तरीका सीखा। चूँकि इंदिरा जी भी तिवारी जी के पद चिन्हों में चलकर विकास कार्य को काम कर रही थी और हमारी भी जो परिपाटी है congress की है कि वो विकास को महत्व दे, दलगत राजनीति से ऊपर, जाति पाति राजनीति से ऊपर उठ करके। और इंदिरा जी हर स्कूल, मेरे स्कूल के कार्यक्रम में, हर कार्यक्रम में मुख्य अतिथि रहती थी।
आप सुमित हृदयेश को चुनाव लड़ाएंगे?
जिसको आला कमान कहेगा वो आपको भी कहेगा तो हम आपको भी चुनाव लड़ा देंगे।
बिल्कुल। <laughs> दो नाम और सामने आ रहे हैं, ललित जोशी और मुस्लिम क्षेत्र से अब्दुल मतीन सिद्दीकी।
मैंने आपको बोला ना कि आला कमान जो तय करेगा, किसी का भी नाम तय करेगा, आपका भी करेगा तो हम आपको भी चुनाव लड़ाएंगे, या किसी को भी कहेगा चुनाव हमें लड़ाना है तो हम।
और अगर आपका नाम तय होता तो ये सब मिलकर के आपको चुनाव लड़ाएंगे? ये गुटबाजी देखने को मिलेगी।
अभी तो ये सवाल ही नहीं उठा कि मेरा नाम तय हुआ है या नहीं तय हुआ। जब ये तय होगा ये तब का तब देखा जाएगा।
आप सवाल से बच क्यों रहे हैं इतना?
मैं सवाल से नहीं बच रहा हूँ, मैं तो आपको स्पष्ट सवाल दे रहा हूँ और जवाब दे रहा
2022 में congress पार्टी किसके चेहरे पर चुनाव लड़ेगी? क्योंकि लगातार harish rawat जी मांग कर रहे हैं कि कोई चेहरा घोषित होना चाहिए, क्योंकि यूपी और कांग यूपी और उत्तराखंड में भाजपा ने भी पीएम मोदी के चेहरे पर चुनाव लड़ रही है।
हूँ। देखिए, ये तय करना आला कमान ने है। अपनी बात माननीय harish rawat जी ने भी आला कमान के सामने रखी है और पार्टी के अध्यक्ष ने भी अपनी बात रखी है और कार्यकर्ताओं ने भी बात तय कर रखी है। तो ये तय करना है पार्टी के आला कमान ने, और जो कि मेरे ख्याल में निकट भविष्य में तय हो जाएगा कि कौन चेहरा होगा और कौन चेहरा नहीं होगा। और वैसे भी सारे कांग्रेसी हमारा एक चेहरा है, सारे कार्यकर्ता जो है,
क्या आप भी चेहरा हो सकते हैं?
जिसको आला कमान कहेगा वो चेहरा होगा।
अगर हल्द्वानी क्षेत्र की बात की जाए तो आम आदमी पार्टी के भी काफ़ी लगातार सक्रियता दिख रही है पूरा उत्तराखंड में, साथ साथ हल्द्वानी में ज़्यादा दिख रही है, तो क्या इससे congress को प्रभाव पड़ेगा आम आदमी पार्टी के आने से?
देखिए, किसी भी तरीके से कोई प्रभाव आम आदमी पार्टी के आने से किसी भी दल को नहीं पड़ने वाला, क्योंकि aap party जो तलाश रही थी, जिसने अपना सर्वे कराया था कि भाई साठ परसेंट लोग उनके साथ हैं, तो वो साठ परसेंट आज भी नहीं दिखाई दे रहे हैं। उनका जो सर्वे था वो मैनिपुलेटेड सर्वे था, क्योंकि आप साल भर से भी ऊपर हो चुका है यहाँ पर, लेकिन इनको अपना खुद का चेहरा नहीं मिल पा रहा कि कौन आम आदमी पार्टी का चेहरा होगा।
चेहरा तो आप भी नहीं ढूंढ पा रहे कि कौन होगा, इस पर भी आला कमान करेगा तय आपका भी, तो उनका नहीं दिख पा रहा तो क्या हुआ?
हमारे यहाँ बहुत चेहरे हैं, चेहरे ही चेहरे नहीं, अब एक चेहरा तो आला कमान बताएगा ना, उन चेहरों में
एक चेहरा बता दीजिए। पांच चेहरे, पांच चेहरे
अरे उन चेहरों में आला कमान ने तय करना कि ये चेहरा प्रमुख रहेगा, मैं कैसे बताऊं पांच चेहरे।
नहीं, आपके मामले में आला कमान तय करेगा, आम आदमी के मामले में आम आदमी तय नहीं कर पा रहा है।
देखिए, चेहरा जो है वो ज़रूरी नहीं है, लेकिन जो हमारे राहुल गांधी जी ने बोला है कि जनसेवा करो, वो महत्वपूर्ण है।
लेकिन वहीं मैं अगर बात करूं aap party की चल रही थी, शुरुआत में ये भी कयास लगाए जा रहे थे कि deepak balutia जी आम आदमी में जा सकते हैं और मुख्यमंत्री का चेहरा बन सकते हैं।
मैंने भी ये सुना था, ये कयास चल रहे थे, ये मैंने भी सुना था कि इस तरह के कयास चल रहे थे।
तो आपने सुना था तो आया कोई ऑफर?
<laughs> मैंने भी सुना था कि ये कयास चल रहे थे करके, क्योंकि कयास चलते रहते हैं, क्योंकि बड़े-बड़े चेहरे जो कयास वो पूरे तो हो नहीं रहे। पहले तो और भी कयास चले थे कि ये भी चेहरा आएगा, लेकिन जाते दिख तो रहे नहीं है।
नहीं, अभी आपने कहा ना चुनावी मौसम नहीं है, क्या पता मौसम आए तो ये आम के रंग बदल जाएं।
चौंतीस वर्ष हो गए, पचास पचास देखिए, जो लोग congress विचारधारा पर विश्वास करते हैं, जो congress एक सेक्रीफाइस करने वाली, त्याग वाली पार्टी है, जो उसको समझते हैं, तो वो कभी भी नहीं जाएंगे।
नहीं, आपके लिए नहीं, औरों के लिए कह रहा हूँ। हल्द्वानी विधानसभा सीट की बात की जाए तो aap party से समित टिक्कू का भी नाम अ, सामने आ रहा है और आपके घनिष्ठ मित्र माने जाते हैं वो।
देखिए, aap party aap party अपनी जाने, मेरी तो पार्टी congress पार्टी है, जो congress के आदेश होंगे, निर्देश होंगे, उन्हीं का पालन किया जाएगा।
समित टिक्कू की बात की थी मैंने।
देखिए, मित्रता अपनी जगह है, पार्टी विचारधारा अपनी जगह है। तो हम congress पार्टी से बटे हैं, वो भी पहले congress में इंदिरा जी का बहुत प्रचार करते थे, एक विचारधारा से जुड़े थे, और अब उनको लगता होगा कि हमारी जो है aap party में जो है थोड़ा सा महत्वपूर्ण स्थान मिल जाए, तो इसलिए वो गए हुए हैं।
समित टिक्कू को यहाँ से अगर विधानसभा का टिकट मिलता है और आपको हल्द्वानी से मिलता है तो आप मुकाबले में जाएंगे?
ये जनता ने तय करना है।
यह हाईकमान तय नहीं करेगा कि आपको टिकट मिलना है? आपने मान लिया अगर इस बार टिकट मिल जाता है तो जाएंगे फिर?
मैंने कहा ये तो कोई भी congress पार्टी का उम्मीदवार रहेगा उसके लिए जनता ने तय करना है कि किसको उसको वोट देना है और किस।
आप मुकाबले, आप मुकाबले में जाएंगे।
देखिए, ऐसा है कि जो congress पार्टी आलाकमान निर्देश देगा वो ही होगा।
चुनावी मौसम तो शुरू हो चुका है। प्रदेश, आप प्रदेश प्रवक्ता हैं, आप ये बखूबी जानते हैं।
अभी तो हम देख रहे हैं कि लोग कोरोना काल से जूझ रहे हैं। इस समय मुख्य मुद्दे तो जैसे रोडवेज़ वालों को तनख्वाह नहीं मिली है, दमुआ डूंगा वालों का मालिकाना हक छिन गया है, वनभलपुरा वालों की जो मलिन बस्ती का चिन्हीकरण नहीं हुआ है, तो इस तरह के ये मुद्दे हैं, ये महत्वपूर्ण है। बेरोजगार हो गए हैं लोग, कारोबार बंद हो चुके हैं, पेट्रोल के दाम बढ़ चुके हैं, डीजल के दाम बढ़ चुके हैं, महंगाई आसमान पहुंच गई है, तो इस समय तो इसका मौसम है।
नहीं, मौसम तो आते जाते रहेंगे, फिलहाल तो अभी आम का मौसम है सर।
तो आप देखिए सामने आम का पेड़ लगा है, हम आपको आम खिलाएंगे अभी इसके बाद।
एक सवाल और, अगर आपको विधायक का टिकट यहाँ से नहीं मिलता है तो क्या हल्द्वानी की जनता आपको मेयर में देख सकती है? हाई कमान में मत जाना इस बार सर, जवाब दीजिए।
<laughs> देखिए जॉर्डन साहब, आप जो है बहुत ही काबिल हैं, मैं आपकी काबिलियत की तारीफ़ करता हूं और JJN News को बधाई देता हूं कि जैसे आप जैसे काबिल लोग को उन्होंने इस स्थान पर रखा हुआ है कि सारी बातें आप बखूबी जो है मेरे मुंह से सुन, सुनने के लिए, निकलवाने के लिए प्रयास रहते रहे। मैं जनता की सेवा करना चाहता हूं और चाहे वो किसी भी तौर पे हो, एक आम कार्यकर्ता होने के नाते भी। मुझे आज भी अच्छे से स्मरण है जब स्वराज आश्रम पुराने पत्थरों की बिल्डिंग में होता था और हम लोग पहले आते थे और झाड़ू लगाते थे, उसके बाद दरी बिछाते थे, फिर बैठक होती थी। अब समय के अनुसार उसका उद्धार हो गया और अब वो विकसित हो गया। तो हम उस समय के कार्यकर्ता हैं जिसने झाड़ू भी लगाई है और दरी भी बिछाई है, और आज भी हमारे को पार्टी निर्देश देगी तो हम वही कुछ भी करने में हम हिचकते नहीं।
तो ये थे हमारे साथ deepak balutia जी, जो congress के प्रदेश प्रवक्ता हैं और अपनी बातों को बखूबी रख रहे थे, लेकिन घुमा फिराकर इन्होंने भी जवाब दिए। जो पार्टी हाईकमान तय करेगा उसी का जो है माना जाएगा, लेकिन इन्होंने भी कहीं ना कहीं दबे शब्दों में अपनी दावेदारी ये पेश कर रहे हैं, क्योंकि ये लगातार बनभूलपुरा के मुद्दे हों या दमर डूंगा का बंदोबस्ती का मुद्दा हो या इनकी जो सक्रियता हो लगातार, वो ये दर्शा रही है कि ये आगामी जो विधानसभा चुनाव होने वाला है उसके ये प्रबल दावेदार हैं। तो मैं था आसिम जॉर्डन और मेरे साथ सहयोगी हैं हमज़ा वारसी।